इंडियन Railway भारतीय रेल की तरफ से एक न्यू वेकैंसी आई। आज के डेट में वेकैंसी रिलीज की है, जिसके बारे में मैं आपको डिटेल्स में बताने वाला हूँ। वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा और अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया तो जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिनसे कि आने वाली जो भी सारी वैकेंसीज होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अभी तक टेलीग्राम चैनल, WhatsApp group और व्हाट्सअप चैनल से ज्वाइन नहीं है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, कमेंट सेक्शन के पिन कमेंट में एक लिंक होगा, उसको ओपन कीजिएगा तो वहाँ पर आपको Telegram channel, WhatsApp group, WhatsApp channel सभी का लिंक आपको दिया गया, सभी से वहाँ से ज्वाइन होकर करिएगा। बहुत सारे ऐसे नोटिस पीडीएफ जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल, WhatsApp group और व्हाट्सअप चैनल में ही मिल जाती है। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया, जरूर से ज्वाइन होकर के रहिए। ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, यहाँ से ज्वाइन हो जाइएगा। ये जो है अभी एएलपी का जो notification है, मैंने यहाँ पर जो ऑफिशियली आया है यहाँ पर पोस्ट कर दिया हूँ, तो यहाँ से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें अगर आप आईटीआई, डिप्लोमा या बी बी टेक होल्डर्स हैं तो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। इस वीडियो में, पिछले वीडियो में मैंने इसकी जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, डिटेल्स है, एग्जाम पैटर्न है, सभी कुछ मैंने बताया था। अगर आप उस वीडियो को नहीं देखें तो उसको देख लीजिए, उसमें सभी कुछ आपको बहुत सारे ब्रांच के लिए वैकेंसी आपको यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है। ये आज के डेट में Notification Out की गया उन्नीस जनवरी दो हज़ार चौबीस के डेट में। ये एडवर्टाइजमेंट नंबर दो हज़ार चौबीस की पहली एडवर्टाइजमेंट है, एक दो हज़ार चौबीस। और recruitment for the post of assistant manager in civil discipline में आपको ये वैकेंसी यहाँ पर देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि ये जो है आता है मिनिस्ट्री ऑफ Railway के अंदर में। यहाँ पर आप देख पाएंगे ये जो है पीएसयू है, central public sector undertaking under ministry of railway. तो ये जो है Railway का एक पीएसयू है, इरकन इंटरनेशनल। इसका फुल फॉर्म हो गया Indian railway constructions company limited. तो ये जो है जितनी भी कंस्ट्रक्शंस होती है इंडियन Railway में, ये पीएसयू है, तो ये काम करते हैं, गवर्नमेंट की कंपनी है, तो एक तरह का गवर्नमेंट जॉब्स आपको इसमें होने वाली है। अभी जो इसमें पोस्ट का नाम है असिस्टेंट मैनेजर Civil के पोस्ट पे अभी ये वेकेंसी आउट की गई। The company invites application for regular post, यानी कि ये परमानेंट गवर्नमेंट जॉब्स होने वाली है। ये गवर्नमेंट की कंपनी है, तो इसके तरफ से जो पीएसयू में आपकी जॉब्स होती है गवर्नमेंट जॉब्स होती है, गवर्नमेंट की कंपनी रहती है, वो प्राइवेट सेक्टर नहीं है। तो जरूर से आप इसमें ट्राई कर सकते हैं। रेगुलर पोस्ट है जिसमें कि परमानेंट जॉब्स यहाँ पर होने वाली है। और ये जो है यहाँ पर असिस्टेंट मैनेजर का पोस्ट है, असिस्टेंट मैनेजर या असिस्टेंट इंजीनियर बोल सकते हैं Civil का, जिसमें कि यहाँ पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो भी डिटेल्स है सभी कुछ दी गई है, तो मैं आपको जरूर से बताऊंगा। ये जो काम करती है Railway के लिए काम करती है और हाईवे प्रोजेक्ट्स के लिए काम करती है, जो कि ऑल ओवर इंडिया और ये इंटरनेशनल कंपनी है, तो ये अदर स्टेट में भी, अदर कंट्री में भी काम करती है, जैसे कि Malaysia, Bangladesh, Algeria, Iraq, Jordan, Saudi Arabia, Indonesia, Turkey, Nepal, Sri Lanka जैसे कंपनी में भी, देश में भी ये काम करती है, जिसकी टर्नओवर यहाँ पर आप देख सकते हैं दस हज़ार दो सौ इकसठ करोड़ की है और ये दो हज़ार बाईस तेईस का ये डाटा। तो सभी कुछ मैं आपको इस वीडियो में डिटेल्स में बताने वाला हूँ। अगर आप इसमें इंटरेस्टेड होंगे तो ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर आप विजिट करके इसको अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा अप्लाई ऑनलाइन के नाम से, तो पहले वीडियो को देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद आप इसको जरूर से अप्लाई कर लीजिएगा। ऑफिशियल वेबसाइट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा इसी वेबसाइट का, यहाँ पर आने के बाद आपको रेगुलर वैकेंसी में या रेगुलर अपॉइंटमेंट में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा recruitment for the post of assistant manager in civil discipline, यहीं पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिखेगा, तो इस पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये टीसीएस के द्वारा यहाँ पर वैकेंसी फॉर्म फिलअप किया जा रहा है और इसी के द्वारा यहाँ पर एग्जाम्स होगा और इसी के द्वारा यहाँ पर फॉर्म फिलअप किया जा रहा है। तो इसमें जो है अप्लाई करने के लिए रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी डिटेल्स यहाँ पर मांगे जाएंगे सभी कुछ आप इसको फिल कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो है जो मैंने आपको डेट बताया बीस जनवरी से सुबह साढ़े नौ बजे इसका लिंक एक्टिवेट किया जाएगा। तभी जो है इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया, यहीं से आप ही लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना यहाँ पर आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन करके इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर लीजिएगा। 20 जनवरी 2024 सुबह 10 बजे से 9 फरवरी 2024 रात के 11:55 पीएम तक। इस वीडियो में मैं आपको जो बताने वाला हूँ, ये जो है आपका यहाँ पर Civil वालों के लिए वेकैंसी अभी निकली है, जिसमें कि यहाँ पर आप देख सकते हैं असिस्टेंट मैनेजर या असिस्टेंट Civil के पोस्ट पे अभी वेकैंसी आउट की गई है, जिसमें कि full time graduate degree in civil engineering से अगर आप कर रखें with not less than seventy five percent marks है तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाओगे। इसमें जो है अपर एज लिमिट थर्टी ईयर्स यहाँ पर दिया गया है। तो जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो अगर आप Civil ब्रांच में कर रखे होंगे तो आप यहाँ पर अप्लाई कर पाएंगे। अगर आपका ब्रांच जो है कोई दूसरा होगा तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा कि कौन से ब्रांच से आप लोग यहाँ पर कर रखे हैं डिप्लोमा, कौन से ब्रांच से आप कर रखे हैं बी बी टेक या कौन से ट्रेड से I T I. तो आने वाले जो भी वैकेंसीज होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन मैं आपको जरूर से लेकर के आऊँगा। इसमें जो है यहाँ पर चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार के बीच में आपको यहाँ पर सैलरी मिलने वाली है, जिसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 28 पोस्ट के लिए ये वैकेंसी यहाँ पर आउट की गई है। You are category में यहाँ पर 13 पोस्ट है, ओबीसी में 7 पोस्ट है, एससी कैटेगरी में 4 पोस्ट है, एसटी में 2 पोस्ट है और ईडब्ल्यूएस में 2 पोस्ट है। टोटल यहाँ पर 28 पोस्ट है और यहाँ पर जो बेसिक पे है चालीस हज़ार से लेकर के एक लाख चालीस हज़ार रहने वाले। इसमें T A, D A, H R A सभी कुछ आपको मिलेगी, तो आपकी जो स्टार्टिंग सैलरी है अच्छी खासी यहाँ पर मिल जाएगी। ई वन ग्रेड की ये जॉब्स है और इसके लिए जो है यहाँ पर दो ईयर का मिनिमम पोस्ट क्वालिफिकेशन एक्सपीरियंस मांगा गया, जो कि कंस्ट्रक्शन फील्ड में होना चाहिए। हाईवे, Railway, ब्रिज, रोड या रेल, उसके बाद वायाडक्ट, किसी में भी अगर आपके पास एक्सपीरियंस है तो अप्लाई कर पाओगे। एक दस दो हज़ार तेईस के अनुसार से यहाँ पर एक्सपीरियंस का कैलकुलेशन किया जाएगा। अब आगे बात करते हैं, ये गवर्नमेंट की कंपनी है तो इसमें गवर्नमेंट के गाइडलाइंस के अनुसार से आपको इसमें एज में रिलैक्सेशन मिल जाती है। यहाँ पर जो भी दिया गया age relaxation as per government of India guidelines, तो इसमें और भी सभी कुछ यहाँ पर मेडिकल स्टैंडर्ड्स भी आपको यहाँ पर मेंटेन करने होंगे। उसके बाद यहाँ पर दिया गया इसमें T A, D A, H R A जो मिलेगी, जो कि गवर्नमेंट्स के अनुसार ही आपको देखने के लिए मिलती है। जैसे बेसिक पे में आपको यहाँ पर डी ए जो है forty three point seven percent मिलेगी, एच आर ए यहाँ पर ट्वेंटी सेवन परसेंट मिलेगी, एक्स वाई जेड क्लास के अनुसार अलग अलग होती है, तो यहाँ पर twenty seven percent, eighteen percent और nine percent X Y Z class के अनुसार से वेरी करता है। उसके बाद यहाँ पर आपको और भी सारे जो भी बेनिफिट मिलते हैं आपको गवर्नमेंट जॉब्स में सभी आपको यहाँ पर मिलेगी। यहाँ पर लिखा गया place of posting anywhere in the in the projects या office of the company within India या एब्रोड। तो यहाँ जो कंपनी के अनुसार से जहाँ पर भी आपकी ज़रूरत होगी वहाँ पर आपको इंडिया और इंडिया के बाहर भी आपकी काम यहाँ पर लगाई जा सकती है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो eligible candidate will be called for selection process comprising of written test, CBT and और इंटरव्यू। तो यहाँ पर सीबीटी भी हो सकता है या तो इंटरव्यू भी हो सकता है, वो इसके अनुसार से बुलाया जाएगा। अगर आप इसमें फॉर्म फिल करोगे तो उसके बाद ये उसके बाद की प्रोसेस है, या अगर इसमें एग्जाम्स लेगा, ज़्यादा कैंडिडेट होंगे तो एग्जाम्स लेगा, तो एग्जाम्स में आपको अपेयर होने होंगे या तो इंटरव्यू होगा तो उसमें आपको अपेयर होने होंगे। उसके बाद यहाँ पर दिया गया है कि जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो इसमें ऑल इंडिया से कहीं से भी अगर आप बिलोंग करते हैं, बिल्कुल आप यहाँ पर एलिजिबल होंगे अप्लाई करने के लिए, कोई भी रिस्ट्रिक्शंस यहाँ पर नहीं रखा गया। अगर आप लोग जो है कहीं पर काम कर रहे हैं, जैसे गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग या ऑटोनोमस बॉडीज़ में कहीं पर भी काम कर रहे हैं, तो उनसे आपको एनओसी लेना होगा या उनका जो एक्सपीरियंस होगा वैलिड होगा, ज़रूर से लगा सकते हैं। इसमें कितनी एप्लीकेशन फ़ी आपको पे करना होगा, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो यू आर और ओबीसी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं तो उनको यहाँ पर थाउजेंड रुपी आपको as a application fee pay करना होगा। और जो भी ऐसे कैंडिडेट हैं जो बिलोंग करते हैं एस सी, एस टी या ई डब्ल्यू एस या ई एक्स सर्विस में, तो उनको यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन फ़ी पे नहीं करना है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट में आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने से पहले आप इसका जो भी डिटेल नोटिफिकेशन है अच्छे से पढ़िए। मैं हालांकि जो भी नोटिफिकेशन होता हूँ अच्छे से बता देता हूँ, लेकिन आप लोग अपने एंड से भी एक बार अच्छे से उसको गो थ्रू कर लीजिए, उसको एक बार पढ़ लीजिए, उसके बाद ही कोई वैकेंसी को अप्लाई कीजिएगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा अप्लाई करने का, उस लिंक पर क्लिक करके डायरेक्टली आप इसको अप्लाई कर सकते हैं, या ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, यहाँ पर भी विजिट करके आप लोग H R and career section में जा करके रेगुलर एम्प्लॉयमेंट में जा करके आप इसको अप्लाई कर सकते हैं। ये इसका इंपॉर्टेंट डेट है जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, 20 जनवरी 2024 से सुबह 10 बजे से इसकी ऑनलाइन एप्लीकेशन स्टार्ट हो जाएगी, यानी कि कल से सुबह 10 बजे से। और इसकी जो लास्ट डेट रहने वाली है 9 फरवरी 2024 शाम के रात के ग्यारह पचपन पी एम तक आप इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो ये इसका इंपॉर्टेंट डेट है, जरूर से इसको ध्यान में रखिएगा, 20 जनवरी से लेकर के 9 फरवरी के बीच में। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल वेबसाइट है, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जो लिंक मिलेगा इसी वेबसाइट का, यहाँ पर आने के बाद आपको रेगुलर वैकेंसी में या रेगुलर अपॉइंटमेंट में यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा recruitment for the post of assistant manager in civil discipline, यहीं पर अप्लाई ऑनलाइन का लिंक दिखेगा, तो इस पर क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। और ये टीसीएस के द्वारा यहाँ पर वैकेंसी फॉर्म फिलअप किया जा रहा है और इसी के द्वारा यहाँ पर एग्जाम्स होगा और इसी के द्वारा यहाँ पर फॉर्म फिलअप किया जा रहा है। तो इसमें जो है अप्लाई करने के लिए रजिस्टर वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पर जो भी डिटेल्स यहाँ पर मांगे जाएंगे सभी कुछ आप इसको फिल कर लीजिएगा। तो यहाँ पर जो है जो मैंने आपको डेट बताया 20 जनवरी से सुबह साढ़े नौ बजे इसका लिंक एक्टिवेट किया जाएगा। तभी जो है इसका लिंक एक्टिवेट नहीं किया गया, यहीं से आप ही लोग इसको अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर लॉगिन का ऑप्शन दिख रहा है, लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करके अपना यहाँ पर आईडी पासवर्ड डाल करके लॉगिन करके इस फॉर्म को कम्प्लीटली फिल कर लीजिएगा। 20 जनवरी 2024 सुबह 10 बजे से 9 फरवरी 2024 रात के ग्यारह पचपन पी एम तक। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन दिया गया। इसका जो एप्लीकेशन फ़ी जमा करने का भी सेम टाइमिंग यहाँ पर दिया गया। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। ये नोटिफिकेशन आपको हमारे टेलीग्राम पर मिल जाएगा या वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा, उस लिंक पर क्लिक करके आप लोग इसको डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हैं। तो जो इसमें मेन इन्फॉर्मेशन दी गई थी मैंने आपको बता दिया। फिर भी अगर आपके मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी रह जाती है तो नीचे कमेंट करके ज़रूर से पूछ सकते हैं, वहाँ पर मैं आपका ज़रूर से रिप्लाई कर दूंगा। तो कमेंट कीजिए, जो भी आपका मन में कोई कन्फ्यूजन डाउट क्वेरी है तो नीचे कमेंट में ज़रूर से आप लिख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और थैंक यू। वीडियो को जरूर से एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आने वाले जो वैकेंसी या वीडियोज होंगी उनकी इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहेंगी।